कि नमस्कार competition community के comprehensive करने फैस प्रोग्राम में मैं प्रुक्राज एक बार फिर से आप सभी का स्वागत करता हूं और जो पिछला महीना था एप्रिल उस महीने में 16 से लेके 30 एप्रिल तक का जो करने फैस है उसको लेकर मैं आप सभी के सामने आ चुका हूं तो सबसे पहले जैस हूंगे कि खाली slide आ चुका है खाली slide है मतलब क्या है तो यहां पर एक साहितकार आने वाले हैं ठीक है भई तो साहितकार जो है याद रखना इनका नाम है शुकलाल प्रसाद पांडे जी शुकलाल प्रसाद पांडे जी अब इनकी रचना देखें तो पहली रचना इनकी य भूल भूलया तो पहली रचना है गिया अव भूल भूलया दूसरी रचना बहुत इंपोर्टेंट है इसको ध्यान रखना ये है पुरू जुरू ये आक्चुली पीएसी में आ भी चुका है तो विल्लम शेक्स्पियर की एक रचना थी जिसका नाम था क्या Comedy of Errors तो इसका ये 36 गड़ी में अनुवाद है पुरू जुरू और तीसरा जो है वो है 36 गड़ वैभव तो क्या बताया मैंने मैंने आपको बताया कि साहितकार है जिनका नाम है क्या शुकलाल पुसाथ पांडे पहली रचना गिया अव भूल भूलया दूसरा पुरू कॉमेडी ओफ एरर्स है किनका तो बेसिकली विल्यम शेक्सपियर का और तीसरा क्या है 36 गड़ वैभव अब कुछ की वर्ड़ को याद रखना तो ये याद भी आसानी से हो जाएगा शुकलाल जी के लिए याद रखना शुक्र गियाओ भूल भूलया के लिए शब्द सथे हो तो याद कैसे करोगे शुक्र है भूल गया पुरा 36 क्या यद रखना शुक्र से शुक्लाल पसात पंड़े भूल से गियाओ भूल भूलया पूरा से याद रखना पूरु जुरू और CG तो 36 गड़ वैभव आई होप आप सभी समझ गए होंगे और अब एक छोटा सा एनाउंस्मेंट जैसा कि आप सभी जानते ही हैं 8th of April 2023 से हर शनिवार आपके अपने Competition Community के YouTube चानल पर मैं कोखराजगिरी आप सभी के सामने मोर्च 36 गड़ नाम से एक सीरीज लेकर आ रहा हूँ देखिए अगर आप CG PSC के किसी examination की तयारी कर रहे हैं या व्यापन द्वारा conducted किसी भी examination की तयारी कर रहे हैं तो सामाने तोर पे आपने देखा होगा कि यह जो subject है CGGS इसका weightage बहुत रहता है और खास कर नए जिले बनने के बाद लोगों में confusion भी बहुत है तो इसी चीज़ को ध्यान में रखते हुए Competition Community ने क्या किया है तो आप सभी के लिए YouTube Life के माध्यम से CGGS की एक बहतर तयारी करने का बिड़ा उठाया है या बहतर तयारी कराने का बिड़ा उठाया है और इसी करम में मोर्च अगर नाम से एक सीरीज में लेकर आता हूँ शुरू हो चुका है और डी 8th of April 2023 से हमारे YouTube चानल पर जवाब जाएंगे तो मोर्च अगर के नाम से एक प्लेलिस्ट भी बना हुआ है जिसमें जाकर पुराने वीडियो को आप देख सकते हैं और आने वाले वीडियो के लिए हर शनिवार दोपहर तीन बजे आप हमारे YouTube चानल पर आएं और इस सीरीज का आनन्द उठाएं ठीक है चलिए अब हर बार की भाती क्या करते हैं जो लास्ट वीडियो के क्वेशन्स थे उन क्वेशन्स को पहले देख लेते हैं तो पहला ही क्वेशन क्या है चत्तिजगर सरकार की राज्य महिला उध्यमिता नीती के संबंध में असत्यकत्षन मतलब इनकरेक्ट क्या स्टेटमेंट है ये बताना है तो पहला ही इसकी अवधी 2023 से 2028 तक है तो ये स्टेटमेंट बिल्कुल सही है लास्ट वीडियो में देखे थे 2023 से 2028 तक चलेगी ये नीती अगला क्या कहता है स्टेटमेंट तो वी निर्मार उध्यम मतलब मैनेफेक्टरिंग एंटर्प्राइज के लिए जो वाल्यू है रिंकी वो कितनी है 50 लाख तो इस बात को भी हमने देखा था वही मैनेफेक्टरिंग एंटर्प्राइज के लिए माक्जमम पचास लाख तक का लोन मिल सकता है सी स्टेटमेंट जो है बताता है कि अगर सर्विस टाइप का कोई एंटरप्राइज है सेवा उध्यम है तो उसमें अधिक्तम कितना 25 लाख लुपय करेंड का प्रावधान है ये स्टेटमेंट भी बिल्कुल सहीं है अब आजाओ लास्ट स्टेटमेंट क्या बताता है कि अगर कोई विवसाय है ठीक है कोई दूसरा बिजनेस है ऐसा कोई एंटरप्राइज है उसके लिए अधिक्तम 20 लाख लुपय करेंड तो हमने लास्ट वीडियो में देखा था 20 नहीं ये सीमा कितनी थी 10 लाख की इसलि अगला कोश्यन अब देखो मैं यहां दबा रहा हूं अब दबा राश्ट्री स्तरपर दीन दयाल उपाध्याय पंचायत सतत विकास पुरुसकार 2023 प्रदान किया गया है अगर आपने लास्ट वीडियो देखा था तो मैंने आपको बताया था कि स्वस्थ पंचायत इस थीम में इंग्लिश में हेल्दी पंचायत हेल्थली लिखा गया जी हेल्थली पंचायत इस थीम में अवर्ड मिला है नाश्टल अवर्ड 2023 के लिए किसको साकरा ग्राम पंचायत को ठीक है कि नहीं और यह आपा कौन से जिले में हैं तो धमतरी यह भी आपको ध्यान में दखना है क्लियर है तो लास्ट वीडियो में इसको देख लिए थे थे थर्ड क्वेशन क्या है मुख्यमंत्री आदिवासी परब सम्मान निधी योजना आपको ध्यान होगा मैंने बताया था तेरा एप्रिल को चालू हुआ है और अठारा सो चालिस इतने ग्राम पंचायतों को मैंने आपको बताया था की गई दूसरा बात इसके तहत ऐसे पात्र पंचायत जो है मतलब ऐसे पंचायत जो की स्योजना के पात्र हैं उनको प्रतिवर्श दस हजार रुपय का अनुदान दोकिष्टों दिया जाएगा ये बात भी बिल्कुल सहीं है और उसी दोकिष्ट क पहले किष्ट पाँच हजार दी गई थी ये भी आपको बताया था मैंने सी कहता है कि या जो योजना है चत्र के समस्त अनुशूचित छेत्र शेडूर्ड एरियास में लागू होगी ये बात भी बिल्कुल सहीं है डी स्टेट्मेंट क्या कहता है वित्तिवर्श दोहजार का नहीं था इसलिए गलत स्टेट्मेंट जो है वो अप्शन अंबर डी में दिया गया है आई होप आप समझ गए होंगे नेक्स क्या है आयुश्मान कार्ड बनाने में कौन सा जिला राज में प्रथम स्थान पर है तो ये भी आपको मैंने लास्ट वीडियो में बताया था आंसर क्या है आपका कांकेर ठीक है चलिए तो अब इस वीडियो के में इंपोर्टेंट ड्यूस जो है उस पर आ जाते हैं सबसे पहले ही दिया हुआ है आकार दोहजार तेश ठीक है इसका आयोजन किया गया या किया जाएगा कहलू एक से लेके 19 मैं तक तो आकार 2023 इसका आ 19 मैं तक ठीक है अब समझियेगा तो बेसिकली है यह हमारे राज में हमारा जो संस्कुति विभाग है डिपार्टमेंट उफ क्या है कल्चर इसके द्वारा क्या किया जा रहा है तो हमारी जो पारंपरिक शिल्प हैं इसके अलावा हमारे यहां पर जो विविद कलाएं हैं उन सभी पर एक ट्रेनिंग शिविर लगा है कहलो एक कैम्प लगा है ट्रेनिंग का इसी का नाम है आकार 2023 और यह एक से लेके 19 मैं तक इसका आयोजन किया जाएगा ठीक है तो क्या बताया मैंने डिपार्टमेंट उफ कल्चर है वो क्या कर रही है तो 36 गड़का जो लोकल क केहलो या ट्रडिशनल केहलो आट फर्म है इस पर क्या कर रही है तो प्रसिक्षण शिवर दे रही है अब इस पर जाकर किन किन चीजों का प्रसिक्षण लिया जा सकता है भई तो ध्यान रखना अगर कोई गोधना आर्ट सीखना चाहे तो उसका प्रसिक्षण मिल जाएग इसके अलावा कोई मूरल आर्ट मतला मूर्तिकला इससे सम्मंधित ट्रेनिंग लेना चाहे तो इसको मिल जाएगा इसके अलावा कोई टेरा कोटा आर्ट का ट्रेनिंग लेना चाहे तो मिल जाएगा हमारे जो ट्रेडिशनल वाध्ययंत्र होते हैं म्यूजिकल इंस्ट्रूमेंट्स होते हैं उसमें अगर वो ट्रेनिंग लेना चाहे तो भी उसे क्या होगा मिल जाएगा इसके लावब बहुत सारी कलाएं चत्कुलगड में चलती है जैसे कि रजवार भित्ती शिल्फ हो गया और बहुत सारी इन सब का अगर ट्रेनिंग लेना है तो हमारा डिपार्टमेंट ऑफ कल्चर एक ट्रेनिंग क्याम चलाएगा आका 2023 के नाम से एक से लेके 19 मही तक ठीक है भई अब ध्यान रखना इसका फी जो है मातर 200 रुपए है भई ठीक है किता है फी 200 और वो भी अगर कोई व्यक्ती हैंडिकाप है या वो ओर्फिन है सबल लाया तो कोई हैंडिकाप है या कोई ओर्फिन है ओर्फिन मतलब मान लीजिये जिसका कोई ना हो ठीक है और हैंडिकाप मतलब तो आग समझ गए अपंग या अपाहीच तो हैंडिकाप है या ओर्फिन है तो उस कंडिशन में उसको यह ट्रेनिंग जो है वो दी जाएगी अब यह ट्रेनिंग होगी कहा तो समझना लोकेशन है महंत घासी दास समारक संग्रहाले वही गड़कलेवग बगल वाला अब बेसिकली बहुत सारे लोग इसको गुरु घासी दास संग्रहाले बोल देते हैं महंत घासी दास है ना महंत घासी दास अच्छली नाबगा और या सब के राजा थे और गुरु घासिदास सत्नाम पंत के संस्तापक तो यह जो संग्रहाले है यह जो म्यूजियम है यह महंत घासिदास के नाम पर नहीं है तो इसका वेन्यू लोकेशन क्या रहने वाला है महंत घासिदास संग्रहाले मौर्निंग की पाली चलेगी साथ से दस औ ठीक है अब एकदम से बात कर दूँ अगर इसके objective की की उदेश क्या है इसका तो ध्यान रखना है कि ये जो कलाएं है traditional और शिल्प हैं इनका क्या करना संदक्षन conservation तो करना ही करना लेकिन इनका साथ में क्या करना प्रचार प्रसार और लोगों में इसके प्रती जागरुकता लाना समझ में आया कि नहीं आया यही इसका उदेश है तो traditional हमारा जो art form है 36 गड़ का ना सिर्फ उसका conservation करना बल्कि उसको propagate करना और लोगों को उसके प्रती क्या करना जागरुक बनाना या अवेर करना यही objective है आकार 2023 का क्लियर है कि नहीं है इसी objective से या इसी objective को लेके हर साल जो है शिल्फ कलाओं पर प्रसिक्षन शिवर लगाया जाता है इस साल एक से लेके 19 महीं तक लगेगा इस पूरे के पूरे टपिक को बहुत ही प्रॉपली आप सो ही समझ गए होंगे examination point of view से questions की अगर मैं बात करूँ तो ध्यान रखना सबसे पहला ही question आपको पूछेगा आकार 2023 का संबंध किस्से है और चार statements दिये रहेंगे आपको select करना है कि जो traditional art form से उनकी training से है second पूछ सकता है कि ये जो training है कब से कब तक आयोजित की गई तो आकार 2023 का आयोजन कब से कब तक था तो first से लेके 19 में ये second question हो जाएगा third पूछ सकता है कहां पर किया गया था तो ध्यान रखना महंत घासिदास संग हाल है तो ऐसे questions जो है आप इस topic में से expect कर सकते हैं अगला next देखिए बहुत important topic है क्या है भई तो मुख्यमंत्री के मंशान रूप बालो district जो है अभी आप लोगों को पता होगा एक से लेके 30 अप्रिल तक हमारे राज में क्या चल रहा था सामाजिक आर्थिक सर्वेक्षन शोशल एकनॉमिक सेंसिस चल रहा था और इस सेंसिस में हुआ ये या कह दू सीधा सीधा इस सेंसिस को सबसे पहले कौन से जिले ने complete किया है तो बालो district में है ठीक है वही इस news मे लिखा हुआ है मुख्यमंत्री के मंशानुरूप बालो जिला सामाजिक आर्थिक सर्वेक्षन कार्य के अंतरगत 16 दिवसों में शत्य प्रशितिशत लक्ष को पूरा करने वाला राज का पहला जिला बन गया एकदम इजी फॉर्म में समझना हुआ ये था कि बालो district जो है इसको सरकार की तरफ से टार्गेट मिला था 1.62 लाक जो रेसिडेंस हैं इनका सर्वे करने का और टाइम वही था एक से लेके 30 अपरिल जिसमें ये शोशो एकनॉमिक सेंसेस होना था ठीक है तो पिछले वीडियो में भी बताया था शोशो एकनॉमिक सेंसेस जो है शोशियो कर देना है इसको शोशियो शोशो एकनॉमिक सेंसेस जो है एक से लेके 30 अपरिल तक होने वाला है अब ये जो सेंसेस था इसमें बालोट को टार्गेट मिला था कि उसके जो 1.62 लाक रेसिडेंस एक लाग बासट हजार रेसिडेंस जो है उनका सर्वे करना है तो जिले में इनके सर्वे को मात्र कितने दिन में कम्प्रीट कर लिया गया 16 दिन में समझ में आया कि नहीं आया और ऐसा इतना जल्दी करने वाला ये हमारे राज्यका क्या बन गया 1st district तो याद रखना ये fact बहुत important है क्योंकि इस साल ये census हुआ है तो पूछ सकता है सीधा सीधा उठाके कि शोशो economic census जो है कौन से district में सबसे पहले complete हुआ तो सबसे पहले complete हुआ है क्या बालोद में और दिल कितना है 16 इस बात को भी क्या करना याद रखना तो जितना target था उसको कितने दिन में किया 16 और ऐसा करने वाला राज का पहला जिला भी बना मतलब first आया कहलो भई इसको complete करने के लिए ठीक है अच्छा अब इसमें सीधा सीधा question पर आजाओ तो क्या करेगा आपसे पूछ लोईगा कि शोशो एकनॉमिक सेंसस जो है उसको complete करने वाला पहला district कौन सा था अंसर लगाना बालोद कितने दिन में किया अगला question बनेगा तो है 16 clear तो ये दो facts है बहुत easy है I hope आप लोग समझ गए होंगे next आ जाते हैं माता कौशल्या महत्सव ठीक है माता कौशल्या महत्सव 2023 का आयोजन हुआ मुख्यमंत्रिश्वी भुपेश बगेल ने 22 एप्रिल को इसका क्या किया शुभ आरंभ किया तो अपने आप में यही एक fact सीधा सीधा पूछ लेगा कि माता कौशल्या महत्सव का इनाउग्रेशन किस ने किया तो सीधान सर ने पहला question इसको ध्यान रखना ठीक है अब fact समझ लो सबसे पहले यह कब से कब तक चला तो 22 एप्रिल से लेके 24 एप्रिल तो अपने आप में यह भी एक question बन जाता है तो पहला question किस ने इनाउग्रेट किया फिर यह कब से कब तक चला तो 22 एप्रिल तक चला दूसरा question ठीक है अच्छा अब नाम ही है भई माता कौशल्या मोहत्सव तो कहा होगा तो माता कौशल्या की जन्मस्थली कहा जाता है किसे चंद्खुरी को मतलब राम भगवान का क्या हुआ ननिहाल हुआ तो अभीतर क्या किया देख लिये इनाउग्रेट कौन किया कब से कब तक चला कहा हुआ तो चंद्खुरी महँआ ठीक है अब इसकी अध्यक्षता किस ने की है तो ध्यान रखना हमारे राजिके संस्कृती मंत्री श्री अमर जीत भगत तो श्री अमर जीत भगत जो हमारे आज के संस्कृती मंत्री है, मिनिस्टर अफ कल्चर है, उन्हों नहीं ही इसकी अध्यक्षता की, ध्यान आपको ये रखना है कि गरतंत्र दिवस जो था, उसी दिन मुख्यमंत्री जी ने ये घोशना कर दी थी कि कोशल्या महुट्सव जो है, उसको हम क्या करेंगे, और उसी क्रम में 22 एप्रिल से लेके 24 एप्रिल तक इस महुट्सव को क्या किया गया, मनाया गया, ठीक है भई, अब इसका उद्देश क्या है, तो ध्यान रखना, माता कौशल्या की जो जन्म भूमी है, उनका जो बर्थ प्लेस है, उसका जो वैभव है, उसका जो ग्लोरी है, उसे विश्व पतल पर, मतलब ग्लोबल लेवल पर क्या करना, स्थापित करना, स्थापित करना, सवन भाया कि नहीं आया, इसके अलावा हमारे राज में कला, संस्कृति और पर्यतन को क्या करना, बढ़ावा देना, तो आर्ट इन कल्चर आंड टूरिजम, आर्ट एन क इसके अलावा महिलाश शक्ति करन, वेमेन, एंपामिंट और कार्यशील जो कलाकार हैं, जो आक्टिव कलाकार हैं, समझ में आया कि नहीं, आक्टिव आर्टिस्ट हैं, इनको समरक्षन देना, इनको समवर्धित करना, प्रमोट करना, समझ में आया कि नहीं, और जो कला को प continuous development के लिए ही माता कौशल्या महुत्सव का आयोजन किया गया समझ में आया की नहीं आया क्लियर है तो माता कौशल्या की जो जन्मस्थली है उसका जो ग्लोरी है उसको ग्लोबल लेवल पर क्या करना स्टाबलिश करना राज में आर्ट एन कल्चर टूरिजम को प्रमोट करना म जो आठ ग्रूप्स है कला डल है उनके continuous development के लिए इस महुत्सव का भव्य आयोजन किया गया ठीक है कि नहीं एक फाक्ट और ध्याम रखना कि माता कौशल्या का एक मात्र मंदिर कहां पर है तो हमारे राज चत्यसगड के चंध्खुरी में ही है तो आई होप इस न्यूस को तो आप बहुत ही प्रॉपली समझ गए होंगे questions की अगर बात करूँ तो सबसे पहले पूछेगा कि शुबारम्र किसके द्वारा किया गया एक कब हुआ दो कहा हुआ तीन अध्यक्षता याद रख लेना चार क्लियर है कि नहीं इसके उद्देश को 30 words में प्रिपैर कर ले ठीक है वही चलिए अब next देख लेते हैं next क्या है तो next है मुख्यमंत्री श्वी भुपेश बग्यल के द्वारा गैर अनुसूचित शेत्रों के लिए मुख्यमंत्री 36 गड़ी पर्व सम्मान निधी योजना का वर्चुल शुभारंब किया गया अब याद करो लास्ट वी उनको संदक्षित करने के लिए हर साल 10,000 दिया जा रहा था 1840 ग्राम पंचायत को I hope आपको याद होगा ठेक है कि नहीं और इसी का पहला किष्ट 5000 रुपेश पे किया गया था इस बात को मैंने आपको बताया था तो ये तो क्या हुआ जितने जनजाती तेओहार हैं जितने ट्राइबल फेस्टिवल्स हैं उनके लिए अब 36 गड़ी त्योहार इनके संदक्षन के लिए कौनसी योजना आ गई तो ये आ गई है मुख्यमंत्री 36 गड़ी पर्व संबान में धी योजना तो वो आदिवासी परव संबान में धी योजना और ये 36 गड़ी पर्व संबा के लिए ताकि ग्राम पंचायतों में पैसा रहे तो वो लोग उ स्तियुभार को मना सके और इस प्रकार से उन उन्योभारों का महत्व इंपॉर्टेंज जो है वो आने वाली पीडियों को लगातार पता चलता रहे और इस प्रकार से हमारी संस्कुटी संरक्षित होती रहे यही इसका उद्देश है अब्जेक्टिव है हमारे राज के 61 हुरिकासखन 61 ब्लॉक्स में से 6111 ग्राम पंचायत में यह उजना चलेगी तो वह 1840 में था और यह है 6111 ग्राम पंचायत थे ख्लियर है कि नहीं अब इसमें भी क्या है तो ध्यान रखना 10,000 रुपए मिलेगा जिसका पहला किष्ट 5000 रुपए इन ग्राम पंचायतों को क्या किया गया है ट्रांसफर किया गया है क्लियर है तो ध्यान रखना ये दो योजनाएं हैं दोनों अपने आप में बहुत इंपोर्टेंट है दोनों ही योजनाओं को मेंस में 30-30 वर्ड्स में आप रेडी कर लेना एक कौन सी तो आदिवासी परव सम्मान निधी योजना दूसरी कौन सी तो आप से पूछ सकता है कि योजना कब चालू हुई है कितने ग्राम पंचायतों को रखा गया है तो 6111 इसको याद रखना और कितना अमाउंट ट्रांसफर किया जाता है तो ध्यान रखना मिलेगा 10,000 जिसमें से पहले किष्ट 5,000 मिली है क्लियर है ये बात तो ये जो त इन क्वेशन है इसको आप प्री के लिए रेडी कर सकते हैं दोनों योजना को 30-30 वर्ड्स में मेंस के लिए रेडी किया जा सकता है एन्यवेस चलिए आगे बढ़ जाते हैं काच दिम अर्ली ठीक है बै किसको काच करना है देख लेते हैं तो 30 स्कूलों के 3500 विद्यार्थ प्रसेक्षित हुए वन एवं परियावरण के प्रती जागरुकता की ये अभिनव पहल है नई पहल है ठीक है भई तो ध्यान रखना वन एवं जलवायू परिवर्तन विभाग Department of Forest and Climate Change इसके द्वारा क्या किया जा रहा है तो जो स्कूली बच्चे हैं उनमें वन फोरिस्ट और परियावरण Environment के प्रती क्या करना Awareness जागरुकता लाने के लिए Catch Them Early कारिक्रम का संचालन किया जा रहा है तो कौन संचालित कर रहा है Department of Forest and Climate Change Clear है तो यह अपने आप में एक क्वेशन प्रीका बन जाता है कि कौन इसे संचालित कर रहा है ठीक है कि नहीं अब इस प्रोग्राम के माध्यम से किया क्या जा रहा है तो ध्यान रखना जो स्कूल के बच्चे हैं उनको Aware किया जा रहा है जागरुकता लाई जा रही है ताकि किस के प्रति जागरुकता लाई जा रही है तो लाई जा रही है वन और परियावरण के प्रति वन बोले तो forest परियावरण बोले तो environment के प्रति क्लियर है यह बात ठेक है भई नेक्स दियान रखना कि दुर्ग वन मंडल मतलब इंग्लिश में कहोगे दुर्ग फोरेस्ट डिविजन के अंतरगत सिक्स्त से लेके तैंथ तक के जो बच्चे हैं इनको वन जीवन और वन विभाग की जो कार्य पनाली है उसी के प्रति जागरु करने के लिए वर्ष दुहजार बाईफ में इस योजना का क्या किया गया था शुवारम किया गया था ठीक है तो ध्यान रखना यह स्टार्ट कहां से हुआ है तो अगला कोशन पूछ सकता है आप लोगों को तो यह स्टार्ट हुआ है दुर्ग फॉरेस्ट डिविजन से दुर्ग वन मंडल से और क्या हुआ था तो वहां पर सिक्स्त से लेके टेंथ तक के बच्चों को फॉरेस्ट और वाइल लाइफ और जो हमारा देपार्टमेंट है उसका जो वर्किंग कल्चर है करार पडाली है उसके प्रदी अवेर करने के लिए जागरूप करने के लिए 2022 में ये योजना जो है वो क्या की गई थी शुरू की गई थी अभी तक 30 स्कूल के 3500 के लगभग विध्यार्थियों को क्या किया जा चुका ह इस योजना के अंतरगर ट्रेन किया जा चुका है प्रसिक्षित किया जा चुका है अब क्वेशन की बात करोगे तो बता ही चुका हूं प्री में सबसे पहले पूछेगा कि ये योजना जो है कौन चला रहा है ये योजना कब स्पार्ट हुई है कहां से तो दुर्ख फॉर याद रखना है समझना आया ताकि अगर मेंस में 30 words में कभी आ जाए कि catch them early ये जो कारिकरम है इस पर क्या करो short note तब बताना कि कहां से कब किसने चालू की और last में उद्देश मतलब क्यूं वाई ये योचना चालू है तो इतना सारा चीज आपको क्या करना है ध्यान में रखन next खनिजों से राजसरकार को वित्तिय वर्ष 2022-23 में मिला record 12,941 करोड रुपए का राजस्व इसका मतलब ये हुआ कि 2022-23 जो है इसमें 36 गड़ का mineral revenue इतना करोड रुपए था 12,941 करोड रुपए है क्लियर है अच्छा अब एक चीज को आप ध्यान रखना इसके पहले वर्ष की बात करूं 2021-22 तो 36 गड़ जो है वहाँ से mineral revenue आया था 12,305 करोड मिनरल revenue किता आया था 12,305 करोड ठीक है 22-23 के लिए किता आया है 12,941 करोड रुपए आया है दोनों को माइनस करोगे तो इस साल 636 करोड रुपए जादा आया है mineral revenue खनिज राजस्व ठीक है इससे एक famous question प्री में आता है पूछता है 36 गड़ के mineral revenue खनिज राजस्व में सरवाधिक योगदान कि स्खनिज का तो याद रखना इस बार सरवाधिक योगदान जो है वो लौयस्क आयानोर आयानोर लौयस्क का सरवाधिक योगदान है maximum contribution है mineral revenue में कितना 3607 करोड रुपए 36 07 करोड रुपए इतना योगदान second में कोईला है 3336 बहुत आसान है याद रखना तीन बार तीन लिग देना और उसके बाद 6 clear है कि नहीं तो ध्यान रखना लौयस्क सबसे जादा 3607 करोड और उसके बाद कोईला है 3336 करोड रुपए clear तो ध्यान रखना अभी तक क्या क्या तो mineral revenue कितना है सरवाधिक योगदान किसका है जो कि सीधा सीधा पुरी में पूछता है अगला fact जो सीधा पुरी में पूछ सकता है वो क्या है कि maximum खनीज राजस्वक किस जिले से मिला है तो इसमें ध्यान रखना दंते वाड़ा है क्या है इसमें दंते वाड़ा ठीक है अब क्या क्या आपको examination के point of view से काम आ सकता है तो सीधा सीधा आप सबसे पहले कितना mineral revenue है एक fact याद रखना 22-23 के लिए कितना जादा है पूछ सकता है तो ये दूसरा fact हो गया तीसरा पूछेगा किस खनीज का सरवाधिक योगदान है तब क्या लगा के आओगी INO, Lawyers इसके अलावा अगर पूछ देगा concert district से सबसे आदा मिला है तो क्या यादा के आना उस condition में लगा के आना दनते वारा तो ऐसे चार MCQs बन सकते हैं इस topic से चलिए अगले topic पर आजाते हैं अगला topic क्या है तो राजिशासन द्वारा पधान मंत्री मात्रिवंधना योजना 2.0 को संचालित करने की स्विक्रती दे दी गई है ठीक है बई तो ध्यान रखना सबसे पहले 8 जनवरी 2022 से कौशल्या मात्रिव योजना इसका संचालन किया जा रहा था कबसे 1 जनवरी 2022 से अब इस योजना के अंतरगत क्या किया जाता था जो शोशो एकनॉमिक सेंसेस है इस सेंसेस में जितनी महिला हितग्राही पात रहें समझ में आया के नहीं आया मतलब जितनी फीमेल बेनिफिशरीज हैं उनके द्विती संतान बाली का अगर है तो उसके जनवर 5,000 रुपए की एक मुश्ट शहायता दी जाती थी तो ध्यान रखना पहली ये जो योजना है क्या नाम है इसका कौशल्या मात्रत्व योजना 1 जनवरी 2022 से स्टार्ट शोशो एकनॉमिक सेंसेस में जो पात्र महिला हितगाही है जो फीमेल बेनफिशरीज है उनका जो द्विती संतान बालिका होने पर 5,000 रुपीज एक मुश्ट दिया जाता था इस योजना के अंतरगत अब हुआ क्या तो भारत सरकार का महिला एवं बाल विकास मंत्रा ले Ministry of Women and Child Development उसने नया दिशा निर्देश जो है वो जारी किया है जिसके अनुसार प्रधान मंत्री मात्री वंदना योजना इसके अंतरगत पहले दो जीवित बच्चों के लिए महिलाओं को लाभ उपलब्ध कराया जाता है अब इसके लिए हो ये रहा है कि दूसरी संतान का बालिका होना क्या है अनिवारिया है दूसरी संतान का बालिका होना क्या है अनिवारिया है अब एक एपरिल 2022 से ये जो योजना है मात्री वंदना योजना ये चल रही थी तो ध्यान रखना दो योजना है एक जन्वरी 2022 से हमारे यहाँ कौशल्या मात्रित्व योजना चल रही थी शोशो एकनॉमिक सेंसेस में जो पात्र महिला हिद्गराही है उसको दूसरी संतान होई बालिका के रूप में तो 5,000 रुपए उसको एक मुष्टराशी दी जाती थी सेकेंड मैंने क्या बताया एक योजना है जिसका नाम है क्या प्रधान मंत्री मात्री बंदना योजना अब ये जो योजना है इस योजना में पहले दो जीवित जन्म है या जो जीवित बच्चे है अलाइफ चिल्डरन है उनके लिए महिलाओं को लाप मिलता है और इस योजना में क्या होता है कि दूसरी संतान का बालिका होना अनिवारिय है एकदम कंपलसरी है मैंडेटरी है और ये योजना कब से चाले हुई है एक एप्रिल 2022 से ठीक है अब जो निर्देश आया है तो उसके अनुसार प्रथम सं संतान पर अब दो किष्टों में 5000 रुपए की सहायता तो मैंने अभी बताया कि ये जो प्रधान मंत्री मात्रवंदना योजना है इसमें क्या है दो जीवित बच्चों पर लाप मिलेगा ना तो पहले जो बच्चे हैं उसके लिए क्या हो रहा है दो किष्टों में 5000 रुप जी 6000 रुपीज जो है यह दी जाएगी सहायता के रूप में तो जब प्रधान मंत्री मात्रवंदना योजना 2.0 के संचालन को अनुमती मिल गई है तो कौश्वल्या मात्रित्व योजना इसको सरकार डिसकंटिन्यू कर रही है समझ में आया तो भई एक योजना हमारे यहांस चल रही थी एक योजना कौन चला रहा था केंदर सरकार केंदर सरकार ने कहा इस योजना का 2.0 लेक्यार आना है तो हम लोग के यहांस क्या बोले ठीक है चलो इसका 2.0 करा लेते हैं अपन तो जो पहला जो चल रहा है इसको क ठीक है अगर बात करें सीधा सीधा तो इसमें क्या क्या क्वेशन बन सकता है तो पूछेगा कौशल्या मात्रित्व योजना कब शुरू हुई तो 1 जन्वरी 2022 अगला पूछ सकता है कि प्रधान मंत्री मात्रिवंदना योजना कब से चारू हुई है तो 1 एपरेल 2022 इसका भी याद रखना मेंस में दोनों को 30-30 वर्ड्स में क्या कर लेना याद कर लेना पेपर नमबर 5 जो है इसमें सीधा सीधा पूछेगा कौशल्या मात्रित्व योजना इस पर लिखने के लिए या प्रधान मंत्री मात्रिवंदना योजना इस पर लिखने के लिए आपको पूछ सकता है चलिए अब नेक्स शत्यगर के दो पंचायतों को मिला राश्ट्री पंचायत पुरुष्टकार तो राश्ट्री पंचायत पुरुष्टकार 2023 इसके बारे में हम पिछले वीडियो में भी देखे ही थे ध्यान रटना ये कितने थीम्स पर दिया जा रहा है नौ इसमें से दो थीम हमारे लिए बहुत इंपोर्टन्ट है पहला थीम क्या है तो है गरीबी उनमूलन एवं आजिवी का समवर्धन इंग्लिश में ये है poverty, free and enhanced livelihood ठीक है तो गरीबी उनमूलन एवं आजिवी का समवर्धन poverty, free and enhanced livelihood ये एक थीम है दूसरी थीम याद रटना है क्या स्वस्थ पंचाय इंग्लिश में healthy पंचायत ठीक तो मैंने आपको बताया नाशनल पंचायत ये कहां आता है तो लुंड्रा और लिंड्रा कहां आता है तो सर्गुजा तो लुंड्रा जनपत पंचायत सर्गुजा डिस्ट्रिक्ट के अंतरगप ये जो नागम ग्राम पंचायत है ये इंडिया में third rank लाया है poverty free and enhanced livelihood की क्याटिगरी में गरीबी उन्मूलन एवं आजिवी का समवर्धन की श्वेली में वैसे ही धमतरी जो जिला है उस धमतरी जिले में एक विकासखंड है जिसका नाम है नगरी और नगरी जनपत पंचायत के अंतरगत साक्रा ग्राम पंचायत जो है उसको next award मिला है स्वस्थ पंचायत या healthy पंचायत के theme तो स्वस्थ पंचायत या healthy पंचायत है इस theme में भी यह जो साक्रा था यह भी India लेवल पे 3rd rank हासिल किया है तो ध्यान रखना दोनों ही themes में जो अपना नागम है वो भी इंडिया में 3rd rank पर आया और जो अपना सांक्रा है वो भी इंडिया में कौन से रैंग पर आया थार्ड रैंग पर आया और इसी लिए नाशनल पंचायर एवार्ड दोहजार तेईस इन्हें मिल रहा है क्लियर है की नहीं तो कुल नौ थीम जिसमें से दो थीम याद रखना है गरीबी उन्मूलन वाले में नागम और उसके बाद स्वस्त में सांक्रा दोनों ही इंडिया लेवल में थार्ड थार्ड रैंग पे आएं हैं नेक्स्ट आपको ध्यान रखना है इसमें से क्वेशन तो सीधा आपको प्री में पूछ देगा क्या पूछएगा नाचल्ल पन्चायत आवार्ड कितने थीम में 9 छतों कितने थीम में वालड मिला है दो, उसके बाद नागम को किस theme में मिला है तो गरीबी उन्मूलन और उसके बाद साकरा को कौन से theme में स्वस्थ पंचायत तो ऐसे 4-5 questions जो है MCQ के form में यहाँ पर बन सकते हैं चलिए, अब कुछ vivid facts पर आ जाते हैं छोटे मोड़े facts हैं यह तो राजनाद गाओं जिला प्रशासन द्वारा संचालित किया जा रहा है computer more संगवारी तो school level के जो बच्चे हैं इनको क्या किया जाएगा computer proficiency में train किया जाएगा इस program के माध्यम से next क्या है राजनाद गाओं में हमर परिवार, helmet परिवार ऐसा एक whatsapp group बनाया गया है और लोगों को helmet पहनने के लिए क्या किया जा रहा है प्रेरित तो बहुत जरूरी है helmet पहनना सुरक्षा के लिए उसके बाद ये बहुत important है अब जो बता रहा हूँ याद रखना मानस मंडली जो होती है उसकी महिलाओं को अब माता कौशल्या अलंकरण मिलेगा तो महिलाश शक्तिकरण women empowerment के लिए सरकार की एक नई पहल है जिसमें माता कौशल्या बहुत सो जो है उसके शुभ आरंभ के अवसर पर अमरजीत भगत जी के द्वारा यह घोशना की गई है क्लियर है कि नहीं सीधा सीधा प्रीम पूछलेगा माता कौशल्या अलंकरण किस छेतर में दिया जाता है करके स्थीक नेक्स्ट महिला एवं बालविकास मंत्री है कौन श्रीमती अनीला भेडिया जी इन्होंने क्या किया है तो रायपुर के सर्किट हाउस में एक बुक का विमोचन किया है स्टेटिस ओफ विमिन इस बुक का नाम है और इसकी लेखिका कौन है तो श्रीमती आभा प्रसाथ ठीक है इसके बाद नेक्स क्या है तो 25 एपरिल को मनाया गया विश्वा मलेरिया दिवस वर्ल्ड मलेरिया डे ठीक है तो पोस्टर बैनर हैंड बिल के माध्यम से मलेरिया से बचाव रोगधाम के लिए क्या किया गया लोगों को संदेश दिया गया और फाइनली कमल विहार अब कौशल्या विहार के नाम से जाना जाएगा तो कुछ यह अलग से फाक्स थे जिसको प्री के तौर पर या प्री के MCQs के तौर पर आपको सीधा सीधा याद रखना है अब क्या करते हैं तो वीडियो को end करते हैं कुछ questions के साथ तो पहला ही question क्या है माता कौशल्या महुत्साव का संबंध के संबंध में असत्यक अथन का क्या करना है चयन चार options आपके सामने हैं उसके बाद वित्ती वर्ष 2022-23 में किस खनीच का खनीच राज़स्ष में सरवाधी की रोगदान रहा options आप सभी के सामने है third question है किस ग्राम पंचायत चत्यवड की ग्राम पंचायत नागम को किस श्वेनी में नाशल एवर्ड मिला है अगला question status of women पुस्तक जो है किनके द्वारा लिखी गई है और finally catch them early का संबंध किस से है चार options आप सभी के सामने है चलिए तो ये जो वीडियो है इसको मैं इहीं पर end कर देता हूँ और साथ में मैं आप एक्षा करता हूँ कि शनिवार टीम बजे वाला जो वीडियो है उसमें आप सभी मेरे साथ शामिल होंगे मोर्चत्तिसगर में चलिए तो मैं मिलूँगो आप सभी से अपने अगले वीडियो में तब तक ले थैंक यू और टेक केर